दुनिया में अगर जिन्दगी की कोई लाइन है न वो बारिश है इस दुनिया में कितने लोग बसते हैं बताया जाता है आठ अरब इंसान है सबको पानी चाहिए फिर बताया जाता है कि जितने इंसान होते हैं मल्टिप्लाइबे टैन जानवर होते हैं तो इसका मतलब क्या हुआ, असी अरब जानवर है, फिर बताया जाता है कि इसको मल्टिप्लाइबे 10 करें तो इतने परिद्दे होते हैं, तो 800 अरब परिंदे हैं, और पिर करोडों, अर्बों, खर्बों, पौदे हैं, इन सब को रोजाना पानी चाहिए, और अल्ला की शान अल्ला सब को रोजबानी पहुचा रहा है, दुनिया में पानी का एक ही सोर्स है, और वो बारिश है, जी हाँ, आप कहेंगे नहीं यार, कुएं भी हैं, तो दरिया भी हैं, तो आपशार भी हैं, ये सब बने कैसे हैं, और ये बनते कैसे हैं, लेट्स कम टूर्ट दपॉइ ताकि आपको एसास हो कि ये अल्ला की कितनी बड़ी शान है, ये पूरा एक सिस्टम है जब पानी पीते हो ना गलास में, ख्यार आना चाहिए कि ये पानी पहुचा कैसे है भुश तक, इसका सिस्टम क्या है पीछे, सबसे पहले बारिश बनती कैसे थे, कि दुनिया में वह बहुत 67% पानी है, और वो पानी हमारे इस्तिमाल का नहीं है, वो समुदर का पानी है, लेकिन जब पानी इससे बुखारात बनते हैं, एवपरेट होते हैं, और ये उपर आस्मानों में जाते हैं, अच्छा हम समुदर के किनारे रहते हैं कराची वाले, कभी भी हमने कोई पानी लाइन ही देखी है, कि ये समुदर का पानी जो असमान की दर्फ जारा रहा है, नजर नहीं आता, मगर ये कैसी पाइप लाइन है कि रोजाना करोड़ हाँ, करोड़ गेलन पानी उपर जारा है, बादलों में जमा हो रहा है, आप मेंसे सभी जाज में गएं कई बार जाज में हम बादल क्रॉस करके निकल जाते हैं, कभी राइट लेफ्ट कोई टैंकी ने दर नहीं आती, अच्छा अब दुनिया करोनों डॉनर के प्लैंट लगाती है, इस समुन्दर के खारे पानी को मीठा बनाने के लिए, मगर फिर भी वैसा मीठा नहीं बना सकती है, जैसा मीठा पानी हमें अल्ला की रहमत से मिलता है, मगर आप देखो ये कौन सा प्लांट है उपर, कि समुन्दर का पानी उपर गया है और जो वापस आता है, तो बारिश का पानी दुनिया का best mineral water होता है, इसको कुरान कहता है माय मुबारक, ये मुबारक पानी है, अब एक और problem, कि अगर बारिश बरस्ती तो वही बरस्ती जा समुन्दर था, पानी भी या से उपर गया, उपर से भी नीचे आ गया, नहीं, दुनिया के कई मुलक और कई शहर हैं जा समुन्दर ही नहीं है, तो उस जगा पर पानी कैसे पहुचता, तो अल्ना पाक ने transportation system बनाया, ये बादलों को हवा लेकर उधर जाती है, कि जितने समुन्दर भी नी होते, उधर जाकर ये पानी बरसता है, अच्छा जना आप पानी आ गया नीचे, जितनी जरुट थी तेना पी लेते, बाकी तो जाया हो जाता, सुछान अल्ला, अल्ना ने जमीन को ये salायए दी है, पानी चूस लेती है, पानी पी लेती है, अंदर हमारी जब भी जरुट पढ़ती हैं, बोरिंग से पानी को बार निकाल लेते हैं, ठीके, और पानी पिर साप पि जारा हो जाता है मगह जब गरμियों में पानी जाइए चाहिए होता है वो बरॉफ और फिगलती है आप शार बनते हैं नदिया चलती है नहरे चलती है द्रियाओं के जरीए पोरे बतन में पानी जाता है अल्लाओ अकबर ये बारिश ही है जो आपको नदी के जरीए, जो आपको बोरिंग के जरीए, जो आपको कुए के जरीए पानी मिलता है इसकी जो सोर्स है, जो पानी की आमद है, वो बारिश ही के जरीए है तो सुभानला, मेरे रब ने दुनिया के हर इंसान तक, हर पौदे तक, हर जानवर तक मानी पहुचाने का जो निजाम बनाया है बन्दा सिर्फ अकर यही निजाम देख ले तो उसकी अकल हिरान हो जाए और बेसाखता कहे कि फब आई आना ए रबकु मातु कजबान हम रब से दुनिया